हे गाइस कैसे हैं आप सब? Welcome to motivational workshop मेरी एक फ्रेंड ने मेरे से क्वेश्चन किया कि सभी लोग आजकल ना बहुओं को घर भरने का खजाना समझते हैं कि बहू आएगी तो ये लाएगी, वो लाएगी, ऐसा कुछ। तो मैं उसकी बात से एग्री हूँ। सच में जो सास या जो ससुराल वाले ये सोचते हैं कि हमारी बहू जो है वो हमारा घर भरेगी, मैं उसके साथ सहमत हूँ। क्योंकि शायद वो बहुत ज़्यादा समझदार पर्सन है, ये जो ये बातें बोलते हैं या सोचते हैं कि बहू के आने से घर भर जाता है। जी हाँ आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसी बात पे कैसे एग्री कर रही हूँ। मैं एग्री इस बात से कर रही हूँ कि बहू के आने से सच में घर घर बन जाता है। एक लड़की, चाहे वो सास थी, चाहे वो अब बहू लेके आ रही है तो उनके आने से परिवार पूरा होता है। उनके आने के बाद उनके घर का वंश आगे बढ़ता है, उनके घर में खुशियाँ आती हैं, उनके घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है। तो इन चीज़ों से लक्ष्मी आती है एक किस्म की, जब लड़की घर आती है। तो उस बात को हम डिनाई कैसे कर सकते हैं कि लड़की के आने से घर नहीं भरता? ये मैं चीज़ों की बात नहीं कर रही, वॉशिंग मशीन लेके आएगी, फ्रिज लेके आएगी, टीवी लेके आएगी तो घर भरेगा, नहीं। जब वो खुशियाँ लेके आती है तब घर भरता है। तो जो ससुराल वाले ये सोचते हैं कि सच में बहू के आने से घर भरता है, वो बिल्कुल सही है, लेकिन चीज़ों से नहीं, एक लड़की के आने से। उसकी खुशियों का ध्यान आपको भी रखना पड़ेगा, तभी वो आपकी खुशियों का ध्यान रखेगी। उसकी वैल्यू आपको भी करनी पड़ेगी, बढ़ाने पड़ेगी, उसके बाद में ही वो भी आपकी वैल्यू बढ़ाएगी। जो एक ये बात है, जितना दोगे उससे ज़्यादा ही पाओगे। तो ये चीज़ लड़कियों में बहुत ज़्यादा कॉमन होती है। जितनी रिस्पेक्ट दोगे उससे ज़्यादा पाओगे, जितनी केयर करोगे उससे ज़्यादा पाओगे। तो ये चीज़ें हम लड़कियों में बिल्कुल होती हैं, सभी में होती हैं। बुरी लड़की नहीं होती है, या कोई सीख के नहीं आता पीछे से कि हमने बुरा ही करना है आगे जाके, मेरी सास बैठी है मैं तो उससे लड़ूँगी, बिल्कुल नहीं। जब सामने वाला पर्सन अच्छा होता है तो इधर जो देख रहा होता है वो भी वैसे ही रिएक्ट करता है। अब सास अच्छी है तो उस घर में बहू सास का कभी झगड़ा नहीं होगा, ना कोई बात पे लड़ाई हो सकती है, ना किसी बात पे अनबन हो सकती है। तो ये चीजें भी तो होती हैं, वहाँ पे अंडरस्टैंडिंग काम करती है, सास की भी और बहू की भी। तो ये चीजें समझने की बात है, जहाँ पर लड़ाई होती है वहाँ पर अंडरस्टैंडिंग की कमी होती है। लड़कियों को अगर आप दूसरों के घर से एक बेटी को ला रहे हो तो वहाँ पे आपको ये सोच रखनी पड़ेगी कि वो उनकी नहीं, अब हमारी बेटी है, अब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
जब ये चीज़ आपके माइंड में बैठ जाएगी ना, उसके बाद में लाइफ स्मूथली चलेगी और टेंशन्स, ये परेशानियाँ, लड़ाई झगड़ा सब खत्म हो जाएगा। सो गाइस मेरी बात को थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करना, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई गलत चीज़ है। जब हमारी बेटी किसी और के घर जाती है तो बोलते हैं कि हमारी बेटी का ध्यान रखना, सास को भी बोल देते हैं कि ध्यान रखना, हमने बहुत प्यार से नाज, नाजों से पाली है। तो जब उनका दूसरों की बेटी हम अपने घर लेके आते हैं, तब ये चीज़ें भूल जाते हैं। जिनकी तो बेटी नहीं है, चलो उनकी तो क्या बात करनी, उनको तो पता ही नहीं होगा बेटियों का सुख दुख क्या होता है, खुशी क्या होती है। लेकिन जिनके हैं, उनको तो पता ही है ना। तो वो अपनी बेटी के साथ तो नाइंसाफी झेल नहीं सकते हैं तो दूसरों के साथ हम कर कैसे सकते हैं? हिम्मत कहाँ से आएगी? सो गाइज़ मेरी बातों को ध्यान देना। तो इससे क्या होगा कि किसी की भी बेटी की लाइफ जो है वो ख़राब नहीं होगी और मेरे ख्याल से सभी की लाइफ में, परिवारों में खुशियाँ ऐसे ही बनी रहेंगी। Thank you.